Hello friends, welcome to my YouTube channel my own studyhub Amit. Friends, आपको मिल रहा है यहाँ पर रीजनिंग का कंप्लीट सॉल्यूशन। तो मेरे साथ बने रहने के लिए करना होगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाकर दबाना होगा ऑल पर, ताकि आपको रेगुलर अप टू डेट्स मिलती रहे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं
analogy test Type-1 का प्रश्न 11 से कंटिन्यू करने वाले। तो फ्रेंड्स, प्रश्न है मेरा कि जिस प्रकार कल्पना का संबंध मौज से है उसी प्रकार स्मृति का संबंध किससे? फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, ध्यान से देखिए। जिस कह रहा है कि जिस प्रकार कल्पना का संबंध किससे है, मौज से। जिस प्रकार कल्पना का संबंध मौज से है उसी प्रकार स्मृति का संबंध किससे है। तो फ्रेंड्स, आप ध्यान से देखिए, ये, ये चैप्टर का नाम है एनालॉजी टेस्ट यानी सदृश परीक्षा। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बस समानता को देखना है। समानता जैसे ही आप ज-, ए, ए, देख लेते हैं यानी उसको समझ जाते हैं कि किस तरह का समानता यहाँ पर होने वाला है, तो आप इसका आंसर तुरंत बता देते हैं। जैसे यहाँ पर कह रहा है कि कल्पना का संबंध किससे है, मौज से। जिस प्रकार कल्पना का संबंध मौज से उसी प्रकार स्मृति का संबंध किससे। फ्रेंड्स, कल्पना का संबंध मौज से कहने का मतलब हुआ कि जब भी आप किसी चीज का कल्पना करते हैं तो आपको मौज की अनुभूति होती है। यानी जैसे आप सोचते हैं कि मैं सलमान खान रहता तो इस तरह होता, तो आपके मन में मौज टाइप का मतलब अपने आप उभरने लगता है। या फिर आप सोचते हैं कि मैं चिड़िया होता तो आकाश में उड़ता, तो आपके मन में एक अजीब तरह का मौज होने लगता है। कहने का मतलब जब आप मन में कल्पना करते हैं तो मौज की अनुभूति आपको होने लगता है। उसी तरह स्मृति, स्मृति यह कहने का मतलब याद करने के सेंस में अगर कुछ आप याद करते हैं तो क्या होता है, जिस प्रकार आप कल्पना करते हैं तो आपको मौज की अनुभूति होने लगता है, उसी पर, पर, तरह अगर आप स्मृति यानी किसी चीज को याद करते हैं तो क्या होता है, तो आपके मन में उस चीज का संस्मरण होने लगता है, यानी आपके मन में वो चलने लगता है। तो फ्रेंड्स, आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन 1 होगा। क्या होगा, संस्मरण। तो आंसर आप देख रहे हैं यहाँ पर आंसर आपका ऑप्शन 1 दिया हुआ है। प्रश्न 12 है आपके सामने कि जिस प्रकार चंचल का संबंध स्थिर से है उसी प्रकार परिवर्तन का संबंध किससे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको क्या दिया गया, दिया गया है कि जिस प्रकार चंचल का संबंध किससे है, स्थिर से। जिस प्रकार चंचल का संबंध स्थिर से उसी तरह परिवर्तन का संबंध किससे है, परिवर्तन का संबंध किससे है। जिस प्रकार चंचल का संबंध स्थिर से है उसी प्रकार परिवर्तन का संबंध किससे। तो फ्रेंड्स, आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि चंचल का संबंध स्थिर से है। चंचल कहने का मतलब कि फुर्तीला, इधर उधर करने वाला, उसका संबंध स्थिर से है। तो परिवर्तन का संबंध किससे है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि चंचल का उल्टा वर्ड स्थिर दिया गया। चंचल कहने का मतलब फुर्तीला, जो मतलब कभी भी स्थिर न रहे।
कभी भी स्थिर न रहे, अस्थिर के सेंस में। तो इसका उल्टा वर्ड आप उल्टा सेंस में स्थिर दिया गया है। उसी तरह परिवर्तन, तो परिवर्तन का अगर लेंगे तो परिवर्तन का उल्टा शब्द आपको उस वो होना चाहिए जो मतलब जिसमें परिवर्तन हो ही नहीं। तो आप ऑप्शन देखेंगे ध्यान से तो यहाँ पर एक में बदलाव दे दिया है तो परिवर्तन के सेंस से ही यहाँ पर नियमित दे दिया है, भी परिवर्तन के सेंस से लगातार के सेंस में, और तीसरा अस्थायित्व दिया है। तो आपका आंसर यहाँ पर अस्थायित्व ही होगा। आगे और देखें, आवर्तन दिया, आवर्तन मतलब बार बार होना, अडिग दिया, अडिग मतलब किसी काम का मतलब होते रहना, मतलब उस काम पर अडिग रहना के सेंस में। लेकिन परिवर्तन मीन्स बदलाव होता है, अस्थायित्व मीन्स अस्थायित्व मतलब बदलाव न होने के सेंस में, अपरिवर्तन के सेंस में। तो आपका आंसर यहाँ पर अस्थायित्व होगा। ऑप्शन यहाँ पर आप देख रहे हैं, ऑप्शन नंबर थ्री आपको आंसर दिया गया है। प्रश्न तेरह देख रहे हैं कि दिया गया है कि जिस प्रकार दुर्घटना का संबंध सावधानी से है उसी प्रकार बीमारी का संबंध किससे है। यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, दिया गया है कि जिस प्रकार दुर्घटना का संबंध, दुर्घटना का संबंध किससे है, सावधानी से। जिस प्रकार दुर्घटना का संबंध सावधानी से है उसी प्रकार बीमारी का संबंध किससे है, उसी प्रकार बीमारी का संबंध किससे है। तो फ्रेंड्स आपको पता है कि दुर्घटना न होने के लिए हमें क्या रहना चाहिए, दुर्घटना न होने के लिए हमें क्या रहना चाहिए, सावधान, यानी सावधानी का पालन करना चाहिए। दुर्घटना न होने के लिए हमें क्या रहना चाहिए, क्या करना चाहिए, सावधानी का पालन करना चाहिए। उसी तरह बीमारी अब दे दिया है तो सेम इसी के जैसा मतलब समानता आपको बीमारी में, तो बीमारी न होने के लिए आपको क्या करना चाहिए, बीमारी न होने के लिए आपको स्वच्छ रहना चाहिए, यानी स्वच्छता का पालन करना चाहिए। एक में दे दिया है जीवाणु, दो में दे दिया है प्रदूषण, तीन में स्वच्छता, चार में डॉक्टर और पांच में पानी। लेकिन आपको स्वच्छता यहाँ पर सेम जिस तरह से दुर्घटना सावधानी के बीच समानता है, सेम वही समानता बीमारी और स्वच्छता, स्वच्छता के बीच मतलब दर्शा रहा है। तो आपका आंसर यहाँ पर स्वच्छता हो जाएगा, आपका आंसर यहाँ पर स्वच्छता हो जाएगा। एक बार और देखिए कि दुर्घटना, दुर्घटना से अगर बचना है तो आपको सावधान रहना पड़ेगा, यानी सावधानी का पालन करना पड़ेगा। उसी तरह सेम इसी तरह समानता अगर इसमें देखते हैं तो बीमारी, बीमारी से अगर आपको बचना है, बीमारी से अगर आपको बचना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, स्वच्छता का पालन करना पड़ेगा, यानी आपको स्वच्छ रहना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स ये दोनों के बीच समानता आपको दिखाई दे दिया हुआ। तो आपका आंसर यहाँ पर, चूंकि आंसर तो हमने पहले यहाँ पर लिख दिया, आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन तीन होगा, स्वच्छता। प्रश्न चौदह है कि जिस प्रकार चिड़िया, चिड़िया का संबंध घोंसला से, जिस प्रकार चिड़िया का संबंध घोंसला से है उसी प्रकार खरगोश का संबंध किससे। फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, दिया गया है कि जिस प्रकार, जिस प्रकार चिड़िया का संबंध किससे है, घोंसला से। जिस प्रकार चिड़िया का संबंध घोंसला से है उसी प्रकार खरगोश का संबंध किससे है, उसी प्रकार खरगोश का संबंध किससे है। फ्रेंड्स आप ध्यान से देखिए, आपको दिखाई दे दिया होगा कि जिस प्रकार चिड़िया का संबंध घोंसला, अब चिड़िया से घोंसला का क्या संबंध है? तो चिड़िया का जो घर होता है वो घोंसला है, चिड़िया का जो घर होता है वो घोंसला है। उसी प्रकार आप खरगोश के बारे में सोचिए, खरगोश का जो घर होगा उसको क्या कहेंगे? खरगोश का जो घर होगा उसको बिल कहेंगे। यहाँ पर आपको जंगल दिया है, चिड़ियाघर दिया है, पिंजरा दिया है, बिल दिया और वृक्ष दिया है, लेकिन खरगोश कहाँ पर रहता है? बिल में रहता है, जमीन के नीचे खोद करके, यानी बिल में रहता है। तो आपका आंसर यहाँ पर बिल होगा। तो आप इसका आंसर ऑप्शन फोर यहाँ पर होगा। प्रश्न पंद्रह है कि जिस प्रकार कली का संबंध फूल से है उसी प्रकार छोटा पौधा का संबंध किससे है? जिस प्रकार कली का संबंध फूल से है उसी प्रकार छोटा पौधा का संबंध किससे है? तो यहाँ पर आपको दिया गया है कि जिस प्रकार कली का संबंध किससे है? फूल से है। कली का संबंध फूल से है, उसी प्रकार छोटा पौधा का संबंध किससे है? छोटा पौधा का संबंध किससे है? कली का संबंध फूल से है तो छोटा पौधा का संबंध किससे है? फ्रेंड्स आपको पता होगा कि कली, कली क्या होता है? फूल से पहले जो पेड़ में आता है, मतलब फूल से पहले जो बनता है कली, कली आने के बाद ही फूल बनता है, यानी फूल का जो छोटा रूप होगा उसी को कली बोलेंगे। फूल का जो छोटा रूप होगा, क्योंकि ये कली जब पहले पौधा में कली आता है तब जाकर के कली आगे बढ़ने के बाद फूल बनता है, तो हम बोल सकते हैं कि फूल का जो छोटा रूप होगा वही कली होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कह रहा है कि छोटा पौधा, तो छोटा पौधा यानी कली का बड़ा रूप फूल बोल सकते हैं या फिर फूल का बड़ा छोटा रूप कली बोल सकते हैं। उसी तरह छोटा पौधा का बड़ा रूप यहाँ पर बड़ा पौधा यानी पौधा बोल सकते हैं। तो आपका आंसर यहाँ पर पौधा होगा ऑप्शन वन। यहाँ पर चूंकि बागान भी दिया है, फल भी दिया है, बीज भी दिया है, जंगल भी दिया है, लेकिन छोटा पौधा, छोटा पौधा बड़ा होकर क्या बनता है? पौधा बनता है। यहाँ पर बड़ा पौधा नहीं, पौधा को पौधा मतलब बड़ा पौधा को पौधा बोल सकते हैं। तो कली के बाद फूल बनता है, उसी तरह छोटा पौधा के बाद क्या होता है? पौधा बनता है। तो फ्रेंड्स आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन वन होगा, पौधा। प्रश्न सोलह है कि जिस प्रकार सदैव का संबंध कभी नहीं से है उसी प्रकार जीवित का संबंध किससे है? जिस प्रकार सदैव का संबंध कभी नहीं से है उसी प्रकार जीवित का संबंध किससे है? फ्रेंड्स यहाँ पर दिया गया है आपको कि जिस प्रकार सदैव, सदैव, सदैव का संबंध कभी नहीं से है, सदैव का संबंध कभी नहीं से है, उसी प्रकार, उसी प्रकार जीवित का संबंध किससे है? उसी प्रकार जीवित का संबंध किससे है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो इसके बीच आपको कुछ ना कुछ समानता दिखाई देगी। जैसे सदैव का संबंध कभी नहीं से है, सदैव कहने का मतलब कि बार बार हमेशा, सदैव कहने का मतलब बार बार हमेशा, कभी नहीं कहने का मतलब कि नहीं के सेंस में।
सदैव मतलब लगातार हमेशा के सेंस में, और कभी नहीं मतलब सीधे, यानी आप कह सकते हैं कि सदैव का उल्टा कभी नहीं, सदैव का उल्टा कभी नहीं। उसी तरह यह जो जीवित है तो जीवित का उल्टा आप क्या बोल सकते हैं? जीवित का उल्टा मृत हो जाएगा, जीवित का उल्टा मृत हो जाएगा, जो कि आप ऑप्शन देखेंगे ध्यान से तो ऑप्शन नंबर फाइव आपको दिख रहा है। यानी जिस तरह सदैव, सदैव का उल्टा कभी नहीं, उल्टा के सेंस में सदैव का उल्टा कभी नहीं, तो जीवित का उल्टा मृत हो जाएगा। तो आपका आंसर यहाँ पर मृत होगा, जो कि ऑप्शन फाइव में दिया गया है। प्रश्न सत्रह है कि जिस प्रकार गति का संबंध भौतिक विज्ञान से है उसी प्रकार रक्त का संबंध किससे है? जिस प्रकार गति का संबंध भौतिक विज्ञान से है उसी प्रकार रक्त का संबंध किससे है? फ्रेंड्स यहाँ पर क्या दिया गया है? दिया गया है कि जिस प्रकार गति का संबंध किससे है? गति का संबंध भौतिक विज्ञान से है, गति का संबंध भौतिक विज्ञान से है, उसी प्रकार कह रहा है कि रक्त का संबंध किससे है। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि गति, गति के बारे में किसमें पढ़ते हैं, गति के बारे में हम लोग किसमें पढ़ते हैं, तो आप बता सकते हैं, या फिर आपको पता होगा कि गति के बारे में हम लोग भौतिक विज्ञान में पढ़ते हैं। उसी प्रकार रक्त, रक्त के बारे में हम लोग किसमें पढ़ेंगे, तो आप ऑप्शन देखें आपको खुद दिखाई दे देगा। जैसे तापक्रम इसमें तो नहीं पढ़ते हैं, सिरा इसमें भी नहीं पढ़ते हैं, शरीर इसमें भी नहीं पढ़ते। जिस प्रकार गति के लिए भौतिक विज्ञान लिखा गया, शरीर के लिए, रक्त के लिए हम शरीर नहीं बोल सकते, शरीर विज्ञान बोल सकते हैं। परिवहन तो होगा ही नहीं क्योंकि ये, ये, ये अलग शब्द है। तो यहाँ पर शरीर, जिस तरह गति हम किसमें पढ़ते हैं, भौतिक विज्ञान में पढ़ते हैं, उसी प्रकार रक्त, रक्त किसमें पढ़ेंगे, रक्त के बारे में शरीर विज्ञान में पढ़ेंगे। तो आपका आंसर यहाँ पर शरीर विज्ञान होगा। आप ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन फोर आपको दिख रहा है कि यहाँ पर आंसर दिया गया है शरीर विज्ञान। प्रश्न 18 है कि जिस प्रकार सिर का संबंध टोपी से है उसी प्रकार उंगली का संबंध किससे है? जिस प्रकार सिर का संबंध टोपी से है उसी प्रकार उंगली का संबंध किससे है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान से देखें प्रश्न को, आपको जरूर समझ में आएगा। कह रहा है कि जिस प्रकार सिर का संबंध टोपी से है उसी प्रकार उंगली का संबंध किससे है, उसी प्रकार उंगली का संबंध किससे। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि सिर, सिर के ऊपर में क्या पहना जाता है, सिर के ऊपर में टोपी पहना जाता है। सिर के ऊपर में क्या पहना जाता है, सिर के ऊपर में टोपी पहना जाता है। आपको हम समानता दिखाने का कोशिश कर रहे हैं, आपको हम समानता दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। फ्रेंड्स ये सिर के ऊपर में क्या पहना जाता है, टोपी पहना जाता है। तो उसी प्रकार आप देखें कि उंगली के ऊपर में क्या पहना जाता है, उंगली के ऊपर में, चूंकि सिर के ऊपर में पहनने वाला चीज का नाम यहाँ पर टोपी दिया है, तो उसी तरह आप सेम इसी के समानता जैसा यहाँ पर उंगली के बारे में सोचे तो उंगली के ऊपर में पहनने वाला चीज को क्या कहा जाता है। तो फ्रेंड्स पहला वन में नाखून दिया है, ये तो होगा ही नहीं। दूसरा हेमलेट दिया, हेमलेट तो होगा ही नहीं। तीसरा अंगूठी दिया है, अंगूठी तो होगा ही नहीं, ये ऊपर में नहीं पहना जाता बल्कि उसके नीचे मतलब ऊपर में ढक नहीं ढकता है उंगली को पूरा तरह से, जिस तरह से सिर को टोपी ढकता है। उसके बाद अंगूठा बोलेंगे तो ये भी नहीं होगा। पांच में दे दिया आपको उंगली दस्ता, यानी दस्ताना के सेंस में जो सिर के उंगली के ऊपर से पहना जाता है जिसको थिम्बल बोलते हैं। तो आपका आंसर यहाँ पर उंगली दस्ता होगा, उंगली दस्ता होगा, जो कि ऑप्शन फाइव में, जो कि ऑप्शन फाइव में दिया गया है। प्रश्न उन्नीस है कि जिस प्रकार टहलना का संबंध दौड़ना से है उसी प्रकार शीतल मंद समीर का संबंध किससे है। यानी कह रहा है यहाँ पर आपको क्या कह रहा है कि जिस प्रकार टहलना, टहलना का संबंध किससे है, दौड़ना से। जिस प्रकार टहलना का संबंध दौड़ना से है उसी प्रकार शीतल मंद समीर, उसी प्रकार शीतल मंद समीर, उसी प्रकार शीतल मंद समीर का संबंध किससे। फ्रेंड्स यहाँ पर क्या कर रहा है कि जिस प्रकार टहलना का संबंध दौड़ना से, यानी टहलना का संबंध दौड़ना से, उसी प्रकार शीतल मंद समीर का संबंध किससे, शीतल मंद समीर का संबंध किससे। तो आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें भी आपको कुछ ना कुछ समानता जरूर दिखेगा। जैसे ही समानता दिखेगा आप इसका आंसर खुद ब खुद बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख रहे हैं कह रहा है टहलना का संबंध दौड़ना से, यानी जब हम धीरे धीरे दौड़ते हैं तो उसको टहलना बोल देते हैं, यानी चलने के सेंस में जब हम धीरे धीरे दौड़ते हैं तो उसको टहलना बोल देते हैं, और जब हम तेजी से मतलब चलते हैं तो उसको दौड़ना बोल देते हैं। यानी इसका जो स्लो दौड़ना का स्लो प्रोसेस माने स्लो वर्क है वो टहलना है, और टहलना का जो फास्ट वर्क है वह दौड़ना है। तो उसी प्रकार शीतल मंद समीर मतलब हवा का जो धीरे धीरे बहने का रूप है उसको शीतल मतलब ठंडी हवा जो धीरे धीरे बहती है उसे शीतल मंद समीर कहते हैं। अब हवा तेज बहेगी तो उसको क्या बोलेंगे, जब हवा तेज बहेगी तो उसको हवा बोलेंगे, यानी एक हवा का रूप हो जाएगा, विकसित हवा का रूप। फिर से आप देखिए जिस तरह से टहलना और दौड़ना, जब धीरे धीरे हम चलते हैं तो उसको टहलना बोल देते हैं, लेकिन जब वही अपने चलने का जो गति है उसको उसका स्पीड बढ़ा देते हैं तो उसको दौड़ना बोलते हैं। यानी ये स्पीड कम के सेंस में और स्पीड ज़्यादा के सेंस में। उसी तरह ये जो है हवा का गति जब स्पीड कम के सेंस में, जब एकदम मंद धीरे धीरे जब हवा का स्पीड बहुत कम रहता है तो शीतल मंद समीर बोलते हैं, लेकिन जब हवा एक मतलब एवरेज स्पीड में चलता है तो उसको हवा ही नाम देते हैं। तो फ्रेंड्स आपका आंसर यहाँ पर हवा होगा, जो कि ऑप्शन टू में आपको दिया गया है। आपका आंसर यहाँ पर हवा होगा, जो कि यहाँ पर ऑप्शन टू में दिया गया है।
प्रश्न 20 है आपके सामने, बहुत ही आसान प्रश्न है, आप देखिए ध्यान से, आपको समझ में आएगा। यहाँ पर पूछ रहा है कि जिस प्रकार कार का संबंध पेट्रोल से है उसी प्रकार टीवी का संबंध किससे। फ्रेंड्स क्या कह रहा है यहाँ पर कि जिस प्रकार कार का संबंध पेट्रोल से है उसी प्रकार टीवी का संबंध किससे, यानी कार का संबंध किससे यहाँ पर कह रहा है पेट्रोल से। कार का संबंध किससे कह रहा है पेट्रोल से, उसी प्रकार टीवी का संबंध आपसे पूछ रहा है, टीवी का संबंध आपसे पूछ रहा है इस ऑप्शन में किससे होगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो आप कार और पेट्रोल के बारे में देखिए कि क्या इन दोनों के बीच रिलेशन है, क्या संबंध है, क्या जो रिलेशन इन दोनों के बीच होगा उसी तरह का रिलेशन हमें टीवी और इसके साथ जो वर्ड आएगा इस ऑप्शन में से उन, उनके बीच देखना है। तो फ्रेंड्स कार और पेट्रोल में आपको रिलेशन यही दिखेगा कि कार, कार को चलाने के लिए हमें पेट्रोल का जरूरत पड़ता है, यानी कहने का मतलब पेट्रोल से कार चलती है, पेट्रोल से कार चलती है, पेट्रोल कार के लिए क्या ईंधन का काम करती है। उसी प्रकार टीवी, अब जिस तरह से कार को चलाने के लिए पेट्रोल का जरूरत पड़ता है उसी तरह से टीवी को चलाने के लिए किसका जरूरत पड़ेगा आपको, टीवी को चलाने के लिए किसका जरूरत पड़ेगा आपको। तो आप ऑप्शन देखिए, आपको खुद खुद ब खुद पता चलेगा। आप ऑप्शन वन दे दिया है मनोरंजन, ऑप्शन टू दिया है प्रसारण, ऑप्शन थ्री है पर्दा, ऑप्शन फोर है विद्युत, ऑप्शन फाइव है एंटीना। आप बताएं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, क्योंकि हम अभी तुरंत आपको बताएंगे, लेकिन आप सोच करके थोड़ा बताएं। तो फ्रेंड्स चलिए हम आपको बता देते हैं, आपका आंसर यहाँ पर विद्युत होगा। आपको पता है कि टीवी को चलाने के लिए विद्युत का जरूरत पड़ता है। एक बार फिर से देखिए, जिस प्रकार कार को चलाने के लिए पेट्रोल का जरूरत पड़ता है उसी प्रकार टीवी को चलाने के लिए किसका जरूरत पड़ेगा, विद्युत का जरूरत पड़ेगा। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो को इसी प्रश्न के साथ अंत करते हैं। फिर हम अगले वीडियो में एनालॉजी टेस्ट का प्रश्न 21 से लेकर आप मिलते हैं। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
फ्रेंड्स कैसा लगा आज का वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करना ना भूलें।